सलाम उलेकुम तो भाई आज हम पढ़ेंगे इंटर्नल डिजिस्संस पेपर के लिए यह मोस्ट इंपोर्टन्ट है साथ हम पढ़ेंगे एलेक्ट्रोमोटिफ फोर्स उसके साथ टर्मिनल पोटेंचिल डिफरेंस देखो यह आगे आने वाले टॉपिक के लिए मोस्ट इंपो अब यह कौन सा सेल है पैंसिल सेल यह रिमोट सेल जो आप लाकर रिमोटों में लगा रहे होते हो अपने टीवी के रिमोट में तो उस सेल में क्या काम हो रहा होता है यह हम पढ़ेंगे पोटेंशल डिफरेंस उसमें कैसे होता है यह पढ़ेंगे तो याद रखना यह बड internal resistance पढ़ाऊंगा उसके बाद आगे चलूँगा लेकिन पहले यह समझ लो आप जो है अपने घर में cell खरीद के लिए कर आए cell आपके पास इस तरह से दिखता है अंदर आपको कुछ उसके नजर नहीं आ रहा होता लेकिन उसके अंदर ही असल काम हो रहा होता है जिसकी वज़ा से आपका remote काम करता है अब होता क्या है देखो भाई आपने cell खरीदा cell के अंदर जो resistance होगी उस resistance को बोलोगे internal resistance internal के word से ही वाज़र है बात कि यह जो resistance है वो अंदर होगी अब आपके दिमाद में क्या है कि एक conductor है उसके अंदर resistance ठीक है लेकिन जो source होता है ना जो battery होती है उसके अंदर भी resistance होती है उसके अंदर की resistance को ही internal resistance कहते हैं देखो किती असानी किती असान बात है बैटरी के अंदर की resistance अब वो कोई भी बैटरी हो सकती है कोई भी source हो सकता है तो किसी भी battery या source के अंदर की resistance internal resistance है अब अंदर क्या माजरा है इसको देखते हैं आपने chemistry में तो यह बात पढ़ ली है कि cell बनता है आपके पास chemical से उसके अंदर electrode होते है और उसके अंदर होता है cathode मतलब electrode होते है एक cathode होता है एक anode होता है cathode पर positive charge होता है sorry anode पर positive charge होता है cathode पर negative charge अब बहुत detail में इस चीज़ को पढ़ चुके हो अब देखो होता क्या है याद रखना cathode पर negative charge एनोट पर positive charge मैं लिख भी दूँगा ताकि आपके लिए clarity आज़े देखो यहाँ पर होता है आपका positive terminal यहाँ पर है आपका negative terminal और यहाँ पर मौझूद होती है internal resistance जिसे हम लिख देते हैं small r से याद रखना terminal और electrode में क्या फरक है भाई देखो electrode आप उसे बोलते हो chemistry में उसी चीज़ को physics में आप टर्मिनल बोल देते हो तो यह जो positive terminal है यह क्या है anode यहाँ लिख देता हूं मैं terminal और electrode यह एलेक्ट्रोड कह लो electrodes यह electrodes कहलो यह इसे terminal कहलो अब आप टर्मिनल में positive terminal negative terminal कह देते हो पर electrodes में क्या कहते हो इसे यह तो anode anode यह तो cathode ठीक है अब anode पर आपको पता है positive charge होता है cathode पर आपको पता है negative charge होता है terminal में आपके पास क्या आता है positive terminal और negative terminal ठीक है दोनों चीज़े सीम है कोई इसमें confused होने की जरूबत नहीं है यह clarity में आगई बात अब बैटरी के अंदर जो resistance है उसे internal resistance लेकिन लिखते है small r से है तो यहाँ पर लिख लो ठीक है इससे क्या लिखेंगे internal resistance चलो यह बात समझ में आ गई अब पूरी चीज़ clarity में आ जाएगी चाहिए साहिए अब देखो internal resistance कितनी है कैसे पता चलेगी एक आपको इसके अंदर voltmeter लाना होगा अब voltmeter कौन से डिवाइस होती है voltmeter वो डिवाइस होती है जो कि voltage को मेजर करती है कितना voltage है और इसे हमेशा parallel में connect करते हैं यह याद रखना ठीक है एक्स्ट्रा बात है लेकिन बता रहा हूँ तो वोल्ड मीटर आ गया अब वोल्ड मीटर का सेंबल कैसे होगा यह ऐसे होगा वी लिखा होगा और इसके अपर सरकल तो कितना internal resistance है यह वोल्ड मीटर आपको बता देगा अब बैटरी आपने किस से connect करी होगी बैटरी अगर है तो कोई ना कोई आपने वरत तो से करा नही होगा ना यानि कोई ना कोई चीज तो चलानी होगी कोई ना कोई conductor तो होगा तो यह आगिया आपका एक conductor उसमें resistor है resistor भी हमारे पास load होता है क्योंकि वो भी energy use करता है ठीक है तो यह आगिया आपका resistor अब इस resistor के इर्द गिर्द क्या voltage है यह कैसे पता चलेगा यहां भी एक voltmeter लगा दिया जाएगा ठीक है clarity में आ गई ऐसी कुछ diagram आपको आपकी बुक में भी बना के दीवी है तो वह भी चाहो तो देख सकते हो अच्छा वहां पर उन्होंने वोल्ट के तौर पर यह पूरा एक डिवाइस बना दिये तो हम इसे से वी लिख सकते हैं कोई मसले की बात नहीं है ठीक है और यह बात याद रखना हमेशा वाल्ट होता है देख हो यह कैने कि न यह था से अगर करन्ट यहां से करण आ रहा है तो समझ में आ गई ना बात parallel connection हुआ है अब देखो होता क्या है अब कोई भी internal resistance आप नहीं देख रहे हैं आप सिर्फ ये देख रहे हो कि क्या potential है तो इसी को कहा जाता है EMF बात समझ में IMF नहीं EMF EMF तो आपको बता है क्या चीद है यहां EMF की बात कर रहे है EMF की full form क्या होती है Electromotive Force अब यह जो इसमें force का word है यह confuse करता है कि यह कोई force है यह कोई वैसी physical force नहीं है Electromotive Force का मतलब है maximum potential difference जो battery आपको दे रही है समझ मैं ही बात for example इसको मैं जब मज़ेदार तरीके समझाता हूँ EAT पर आपको ED मिली अपने मामो से चाचू से 1000 रुपए वो थी EMF लेकिन आपकी अम्मी ने वो ED अपने पास रख ली और आपको दे दी 100 रुपए वो था आपके पास terminal potential difference maximum 1000 रुपए आये थे लेकिन 900 क्योंकि हर किसी को ED तो मिलती ही होगी ना वाई अच्छा होता क्या है बैटरी आपको देती है EMF 1000 रुपए देती है समझ लो बैटरी आपको देती है maximum potential difference लेकिन internal resistance होने की वज़ा से वो EMF कम हो जाती है और EMF कम होकर बन जाती है terminal potential difference अब जिंदगी वर याद रखना भूलन मत चलो अब थोड़ा और किलिए ready लेकर आता हूं EMF EMF हमेशा ज्यादा होगी VT से इसको इस तरह भी कह सकते हैं के हाथी के दात दिखाने के कुछ और खाने के कुछ और मतलब बैटरी आपको दिखा रहे होगी मेरे पास 9V है लेकिन वो काम 9V से कम करेगी उसकी वज़ा य नहीं भी हो सकती है वहां पर गाड़ियों के लिए रुकावड हो सकती है अगर यह रिजिस्टन्स आपके पास रोट पर बनीवी कोई barrier है अगर यही रिजिस्टन्स बैटरी के अंदर है तो यह energy के लिए रुकावड आ जाएगी ठीक है यह potential difference के लिए रुकावड आ जाए तो फिर यह बन गिया terminal potential difference जो के अब 10 volt नहीं रहा 8 volt हो गया कम हो गया कम होने की वज़ा यहां पर internal resistance मुझे लग रहा था बहुत मश्किल हो गई topic समझाना लेकिन मुझे feel आ गया कि आपको समझ आ गई यह बात चलो अब इसी को तरह terminal potential difference समझ लेता है वो इदी वाली बात न no current flow एक और बात भी समझ लो यह मैं जब चेक कर रहे होता है ना तो हम यह circuit open कर देते हैं या शायद नजन नहीं आ रहा होगा इधर बना देते हैं तो हम क्या करते हैं कोई भी current flow नहीं होने देते हैं क्योंकि अगर current flow हो जाएगा तो फिर हमां कितनी maximum value आ रही है वो पता नह हम इसको connect कर देते हैं तो फिर हमार पास जो potential difference आ रहा होता है वो आ जाता है terminal potential difference अब potential difference भी निकालना सिखाता हूं मैं ठीक है अब EMF का unit भी वोल्ट ही है क्योंकि भाई यह वोल्टिच ही है बात याद रहेगी ना वोल्टिच ही है इसको इस तरह भी समझ सकते हो कि भाई आपने बाल्टी भरी पूरी इस्तेमाल करी सिर्फ आदी चलो टर्मिनल पोटेंशल डिफरेंस इट इस दा एक्चुल वोल्टिच अक्रॉस दा टर्मिनल ऑफ डिवाइस अकाउंटिंग यानि गिन्ना फॉर इंटर्नल रिजिस्संस एं लॉसस बात समझ आ गई कि यह वो पोटेंशल है जो आपको मिलना है और यह क्यों आ रहा है क्यों आपने जब भी पढ़ा 12 पढ़ा है यह निदुट लिखा वाओगा आइडियल पोटेंशल डिफ्रेंश के आइडियल बल्टेज लिखता हो सम्झाता हूं ठीक है के ऑइडियल को इटिफरेंस बात क्कि लिएर हो गई है बस थोड़ा सा रेहता है ऐडियल पोटेंशल यह E.M.F. होता था बात समझ गए होगा देखो जब भी हम कहते हैं आईटीय इसका मतलब हम क्या कर रहे होते हैं क्या हटा रहे होते हैं परहें पढ़ा है ना आईडियल फ्लू California ideal friction ideal friction में भी आ रहा होता ideal का word आपने जब जब ideal का word पड़ा है तो एक चीज़ आपने हटाई है और वो क्या हटाई है मैं आप नहीं बता रहा है आप सोचो comment section में मुझे बताओ कि ideal का word क्यों लगाते हुआ why we use words of ideal resistance को हटाने के लिए friction को हटाने के लिए कहते है ना ये system ideal है इसका मतलब है कोई resistance नहीं है कोई friction नहीं है कहते है ना ideal voltage यानि कोई resistance नहीं है तो जब कोई resistance ही नहीं होगी तो जो EMF है वो ही आपको मिल जाएगा तो इसका मतलब है कि आपके पास ideal का word इसलिए आ रहा है कि कोई resistance नहीं है तो जब resistance ही नहीं है ideal potential है तो इसका मतलब EMF ही है आपके बात clear हो गई ठीक है तो लिक लो no resistance ठीक है no resistance अब actual में कभी ऐसा नहीं होगा मतलब real life में कभी ऐसा नहीं होगा real life में हमेशा रहेगा अब सर आप बोलोगे आपके दिमाग पर सवाल आईगी बात कि सर जब ये चीज़े ideal होती ही नहीं है तो हमें क्यों पढ़ा देते हैं हमें हर जगफ ideal करके पढ़ाया हमें projectile में भी ideal cases पढ़ाया है यहां भी पढ़ा रहे है ideal देखो मैं बताऊं अगर ये ideal का चक्कर हटा दे हम तो आपको बात फिर कभी समझ नहीं आईगी उसकी वज़ा यह है कि ideal जो चीज़ नहीं होती फिर उसके उपर integration लगती है derivation लग रहे होते हैं क्योंकि उसमें ideal ना होने की वज़ा से friction आती है friction energy को loss कराती रहती है energy के loss होने की वज़ा से फिर calculation easy नहीं रहे जाती तो calculation को easy बनाने के लिए आपके standard का बनाने के लिए ideal केस लिए जाते हैं ताकि बस value आए और answer आए ठीक है just value आए और answer आए वाला चक्कर होगी है बात समझ आ गई अच्छा आप ideal potential difference समझ गाए अच्छा एक और समझ चीज समझ लो resistance क्या होती है तो आपको पता किसी भी conductor में मौझूद होगी अब उसे आप external resistance भी कहते हो और इसे r से लिख रहे होते हो इंटरलर resistance हमेशा small r से लिखेंगे अब एक छोटी सी derivation करते हैं एक छोटी सी चीज drive करते हैं यह जो आपके पद वी टी है इसका भी यूनिट वॉल्ट है ठीक रियाद रखना इसको हम वी टी बोलते हैं अच्छा अब जब derivation यह कहीं पर आगे पड़ोगे ना इसका सेंबल यह पूरा EMF नहीं लिखा जाएगा इसका सेंबल यह सिर्फ E लिखा जाएगा और ideal voltage को ना ideal voltage को ideal voltage को भी E ही लिखा जाएगा अच्छा एक और voltage की बात भी की गई है वो है internal voltage अब वो कैसे आ रहा है जब यह EMF वाला voltage गुजर रहा है ना इस resistance में से तो उस वकत जो voltage आ रहा है वो internal voltage है यानि समझ लो इदर आएगा वो अब वो इदर क्यों आ रहा है इसको आई एंड लिख रहा है जगा निया मना पूरा लिखता है अब इदर क्यों आ रहा है देखो यहां से EMF था current इस resistance से बुदर गया जो internal voltage जो internal resistance थी वो आ गई आपके पास तो अब यह EMF E नहीं रहेगा यह V I हो जाएगा ठीक है आज वो जहरा मेरी पास सुनो अब आपको यह वाली equation एक drive करनी है कि V T equal to E plus वैसे तो यह direct ही लिख दिए इसको कोई drive क्या करेगा तो V internal अच्छे प्लस नहीं होगा माइनस होगा अब ऐसा क्यूं है मैंने बता दिया यह का मतलब EMF है वी का मतलब internal voltage है जो के resistor की वज़े से आ रही है देखो EMF में कोई internal voltage है मिल नहीं होती यह maximum होती है बात हो गई है लेकिन जब resistance ले लोगे ना तो अब यह EMF नहीं रहेगी है वी आई हो जाएगी अब यहाँ पर तरह बात करते हैं कि यह वी टी निकलती गैसे वी इंटर्नल ऐसे निकलेगी ओंशलो क्या पड़ा है ठीक है आई ही रहेगा लेकिन अब यह जो वी है ना यह बन जाएगा वी इंटर्नल करन को ना स्मॉल आई से शो किया जा रहा होता है लेकिन यहां देखते हैं हां इन्होंने कैपिटल में लिख रहा है उसाई को अब यह तो यह पीटल ही रख रहा हुँ इस पूंछ रहा हा है था तो मैं इसे इल्जा रख रहा हुए लगा आपका अब उपपर वाली इक्वेशन क्या बन जाएगी लें इंटर्नल हो इंटर्नल हो गया आपका और इक हो गया तो आई रहा अब आर जो है स्मॉल आर हो गया तो अब यह एक्वेशन क्या बनेगी अगर मैं पूट वी इंटर्नल कि इन एक्वेशन वन इक्वेशन की स्पेलिंग तो यह क्या बन जाएगा आपके पास वी टर्मिनल यह नहीं जो आपको मिलना है वो क्या है वी टर्मिनल जो मैक्सिमम क्या था और वो कैसे आया आई आर के मदश से यह बस यह चोटी सी एक थी मैंने लिखवा दी आई होप बास समझ आ गई होगी अबते को मैं काफी clarity में ले गिया हूं चीजों को लेकिन मैं फिर भी चाहूंगा कि थोड़ा और clarity में लेकर रहा हूं चीजों को तो थोड़ा सा मैं पढ़ भी दूंगा पैसे तो मैंने बहुत easy करके लिखवा दी है लेकिन मैं थोड़ा सा पढ़ दूंगा internal resistance क्या है internal resistance is the opposition opposition यानि रुकावट जो चीज को रोके to the flow of current यह असल बात लिकिए within a battery देख लो बैटरी के अंदर बनाया था यहां भी यही बात लिकिए है अच्छा और जब आप बैट बैटरी फूल जाती है गरम हो जाती है क्यों होती है internal उसके resistance मौझ ठीके लोग सोचते हैं आग लगी वे अंदर तो अगर लग जाएगी तो वैसी जल जाना है उसने तो अंदर उसके resistance होती है जिसकी वज़़ा से यह बैटरी गरम हो रही होती है अक्सर आपकी खुद की ब the internal resistance of a source of electromotive force has a significant effect on the terminal potential difference across the source अब यह बात जो मैंने कही वह यह कह रहा है कि यह जो internal resistance होती है यह बड़ा ही effect लाती है किसके उपर EMF के उपर यानि EMF को कम करके वी internal बना देती है और साथ ही तर्मिनल वोल्टिज आ जाता है आपके पास उस वज़़ा से ठीक है अच्छा लिख दी है the terminal potential defense is the voltage measured across the terminal of the voltage source when a load is connected जब आप load connect करोगे आपको जो potential मिलेगा वो VT होगा वो VT क्यों आ रहा है क्योंके EMF नहीं आया EMF कम हो गया वो VT बन गया बात के लिए T हो गया अच्छा उसके बात है potential drop potential drop क्यों हुआ इस internal resistance की वज़़ए से potential कम हुआ वही सारी बात English में पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो clarity में लेकर आचुका हूं चीजों में देखते हैं कितना टाम हमने PDO में लगा लिया 18 मिनट तो अब इसको यहीं रोकता हूं इंशालला अगले जितने भी topic हैं वह ऐसी आएंगे और मैं फिर बता रहा हूं इससे पहले जितने भी topic आ आम हो रहे यह बताया जाएगा आपको मीद करता हूं मेरी बास समझ में आई होगी थैंक्स वर वर्चिंग अलाह आपिस कीम्टी दूओं